तो मैं वापिस आ गया एक और नहीं मूवी सिनेमा सिमुलेटर की गेमप्ले वीडियो के साथ और पिछली में वीडियो में हम ये रोटी चचा से मिले थे जो हमें एक पॉलिटीशन से मिलाते हैं क्योंकि हमें अपने मूवी सिनेमा से मतलब अपने थेटर का रेनोवेशन का काम करना होता है तो वह हमें धमकाता है कि मेरे शब्दों के बाहर कोई है नहीं मैं एक रेनोवेटर दूँगा वह तुम्हें अपनाना पड़ेगा उसी के साथ तुम्हें काम करना पड़ेगा तो हम भी उसकी बात मान लेते हैं वह हमको पाच्च लाक रुपे देने की बात करता है अब आगे ये एक्चुल में हाबट ह है उसने जो बिल्डर दिया था ना उससे पहले मेरे इससे बात हुई थी तो काम कब शुरू करना है माफ कर दे भाई क्यों क्या हुआ अगर अनेधर आफ़र की बात करूंगा मेरे को चपले से मारेगा ये मैं भाई बोल देतो मैं भी थोड़ा सा सोच रहो भाई आयां थि हाँ ठीक है जब जरूत पड़ेगी तब हम तेरे को फोन करेंगे बताऊंगा बताऊंगा मैं वह माई से अभी चला गया अभी लेखो यह है वो बंदा भाई क्या बोड़ी भाई तु बिल्डर है बोड़ी बिल्डर है यह क्या हाँ मेरा इस इने मार्टल है वह मियों नाम कम्यार था उसने इसको रिकमेंड किया था चेक कर लेए चेक करने जा रहा है जा अब अभी इससे बात करके देखते हैं कि ओके देखते हैं करें है इत्ना भाई मैंने जिंदगी में कमाया ने उतना दे रहा है कुछ रहे भाई बहुत महें काम कर इसको कि बहुत बढ़िया मानने के लिए त्यार नहीं है यह कम करेगा नहीं यह उसी में देगा अब ज़रा इधर का थोड़ा काम कर लेते हैं मैं ज़रा देख लेता हूँ अरे भाईया गलती से गलत बंदे को दे दिया गलत बंदे को टिकट दे दिया वाई वह एक्च्वल में तॉक एकम यह करता है ना अजकल सब कुछ काम तो भाईया आधा चूट गई मेरी है रोटी चल रहा है हां भाई चल रहा है काम अब क्या करें भाई वह बहुत पैसा मंगता है हुआ है हाँ बहुत मेरे बहुत अच्छी डिल है पूरा का पूरा शैर बनाने का खर्चा वह मेरे एक स्टूडियो के लिए मांग रहा है है आपसे कितने लिया जरा बताना या मैं भूल गया बहुत बढ़िया चक्कर में और खुद मैं से पूछो कि कितना लिया तेरे से मां तो भूल गया बास भाइ साब चलो भी चलते हैं जल बहुत सिर्णावरा इदहर आ गया कि चलो इससे बात करते हैं क्यों सब कुछ ठीक ठागा है तुछ जैसा वरकर मिले तो क्या ही बुरा होगा भाई थोड़ा तो कम कर दे नहीं देख मेरो को आभी कि आभी पैसा चाहिए वरना यह मैं काम नहीं कुरूंगा ठीक है जल्दी से जल्दी पैसा जमा कर यह ओफर वर भाई इतना ज़्यादा है इसकी बात मत सुन यह एक नंबर का फ्रोंड है वो काम वो रूम बनानी के लिए बस बीस हजर काफी है यह उल्लू बना रहा है तेरो को मेरा बिजनेस की उखराब कर रहा है तो निकलना इधर से तेरे को क्या है जहां पर मेरी बेज़ती होती है मैं वहाँ पर एक सेकंड मिने रुखता मैं जा रहा हूं यहां से इस जगड़े के लिए माफ करना लेकिन वह बहुत ज्यादा मैंगा आप दे रहा था तुमको मेर इस जैसे फ्रोड को काम देने से बेटर है मेरे को काम दे ठीक है इसका खर्चा कितना आएगा जरा यह भी बता दे अब रूको में जरा रूम चेक करके आता हूं फिर बताता हूं कितना लगेगा हम यह दसाजार में हो जाएगा बेकार मैं आप उसको पाच्छे लाख रूपे दे रहे थे इस चोटे से काम के लिए ले भाया तेरा पैसा ले अब मेरा काम शुरू कर ठीक है मैं अब यह अपना काम शुरू करता हूं काम शायद कल तक हो जाएगा चलो अभी यहां से निकलते हैं अपना काम तो यह करी देगा लीफ भाई तू इधर क्या कर रहे है मतलब अपनी सिस्टर है यह गेम के अंदर अपनी सिस्टर है गोड मॉर्निंग तो रेनेवेशन कैसे चल रहा है पांच लाक रुपए एक बंदा मांग रहा था दस हजार म निप्टा दिया है अरे अब अपरे भाई बजगे बालबाल भाई जरा धान से किसी पर विश्वास रखने से पहले जरा सोच लो देख लो काईसा है एक्सक्यूज मी बॉस रेनुवेशन का काम कंप्लेट हो चुका है हां सुरी मुझे माफ कर देना मैंने देखा हैं आप इस लड़की के साथ बात कर रहे थे हैं यलो मैं उसकी बहन हूँ हाई मेरा नाव हाबर्ट और मैं आका रेनुवेटर हूँ आप से मिलकर बहुत अच्छा लगा है वास तुमने मुझे बता है नहीं तुम्हारे बहन इतनी ज्यादा सुन्दर है और मेरे कपड़े थोड़े से गंदे और मुझे थोड़ा ब्रस भी करके आना चाहिए था मैं आओ जाओ क्या अपनी पर मेरा मुझा निकर गई मैरे जबान तूट गई हास तो मैंने कहा था कि रेनुवेशन का काम कम्प्लेट करूंगा कम्प्लेट हो गया तो मुझे अभी यहां से चलना चाहिए कुछ और मदद लगे तो याद कर ले ना चलो ज़रा घुम के आत तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे मेरा बिजनेस चीन लोगे और वनपीस में इससे अराम से घर जा सकोगे कम से कम तेरे जैसा चिटर नहीं हो मैं वो काम बंद कर वरना तुझे बंद कर दूँगा अब मैं समझ में आया हाँ जो बात करने हैं मेरे से कर उससे क्या बोलता है क्या बे विकारी सिनिमा थेटर बनाने की तो तेरी आवकात है नहीं और मुझे लड़ने आया है हाँ पी ले अभी एनर्जी ड्रिंग पिले थोड़ी देर बाद अस्पताल के दवाई पी रहा होगा आजा आजा तिरो को मैं अभी सोबक्सी करतों आजा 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 हाई बहुत डिंगे हाक रात था दुम दबाके भाग गया भाई एनर्जी ड्रिंग भी बागने के लिए इस्तमान के वहाँ मुझे बचाने के लिए शुक्रिया अगर आज तुम नहीं होते तो शाहिद वो मेरा कचुंबर मना देता भाई इस इलाके में बहुत सारे मान जाती है तो इसी तरह से अपना सेकंड चैप्टर कंप्लेट हो गया चलो जरक सीचीटी कैमरा देखते कोई बचा तो नहीं अभी अंदर अब वह तो वही क्रिपी आदमी है अब वह क्या था साला वह जो आदमी हमको ऐसे हाथ लाते वह दिखता था ना सीचीटी कैमरा के अंदर भाई वह मेरे मूग के सामने और रोटी चच्चा कैसे वह बाया और रेन्युवेशन के बारे में पूछ रहे हां तू आले भाई तुम में मेरे जले पर नमक चिड़कने आ गया इसको मालूम है कि मैंने उसको मतलब इसी कहने पर वो जो दूसरा अफ्रॉड ता उसको आयर गया था मजे लेनी आया है कि बेटा पाच लाक में बना लिया थ सिनेमा थेटर का ओनर बना दिया बहुत बढ़िया वह बोलती है कि यहां पर लोगों को थोड़ी दिक्कत होती है खाने पीने में यहां पर एक कैफेटेरिया टाइप कुछ एला का बना दो तो हम भी त्यार हो जाते है ठीक है यह बोलती है उसी कंस्ट्रक्शन वाले को तो रेनुवेटर अपना आ जाता है और बोलता है कि हां यहां पर मामल पानी हो जाएगा सब कुछ बन जाएगा मैं पूछता हूं कितना लगेगा कितना जेब को खर्चा पड़ेगा मेरे जेब कितनी कटने वाली है वो मेरे को बोलता है भाई 15,000 देदे मैं बना देता हू मैं इसको पैसे देता हूँ और यह अपना काम भी इधार श्टार्ट कर देता है वैसे चलो भाई वो रेनुवेटर गया अपने घर आप मैं चलता हूं अपने घर यह क्या चल रहा है लगता है हाथ में डंडा लेना पड़ेगा अरे चचा मेरो को धके मानों देखे लो मत क्यार जरा देखे तो अरे यह आ रहा है मुझे लगता है इसी की इंतजार में इधर बट जरा देखे उधर चल क्या रहा है इनका तो यह कोई और ही गुंडे होते हैं जो भाई हमारे रेनवेटर को धमकाने आये होते हैं अब यह कौन थे क्या थे वो तो बाद में पता देखे न तू क्या कर रहा है वो देखो दूनों एनर्जी ड्रिंक पी रहे मेर को भी दौई से एनर्जी ड्रिंक क्या रहे यह ले आकरी फटका इस से पूछने पर कि किस्ने भेजा यह कहता है मिस्टर मियान ने भेजा हमें इसे मारने के लिए यह वही मेर था जिससे हमें रूटी चचा ने मिलवाया था और उसी ने ये रेनुवेटर दिया था फ्रॉड रेनुवेटर पाच लाक एलपी में काम करवाने वाला उसी ने इसको मारने के लिए भेजा अब यहां बड़ भाई डर जाता है कि भाई मेरा तो कुछ खेर होगी ने अब पहली तुने बचा फिर भी तुने भी बचा यह तीसरी बार में बचूंगा ना बचूंगा मैं बहुत डर गया लेकिन तो अगा जाता है अपना बंदा उसका नाम भी बड़ा आजीब है वह बताता है कि आप आई मैं उनको संभाल लूँगा तुछ चिंता मत कर तू आराम से ज वीडियो जरा भी अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक किजिए अपनी दोस्तों के साथ शेयर किजिए मैं मिलूंगा आप से ऐसी किसी मज़दार धमाकेदार वीडियो में तब तक के लिए अलविदा झाराल के लिए यहीशन तक के लिए अलविदार को लिए पुछ चाहँ आराम से जाराम से वीडियो किजिए लिए ऑट।